Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बादशाह पराठा। बादशाह पराठे का नाम आप लोगों ने पहले सुना है या नहीं सुना मुझे नहीं पता, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बादशाह पराठा। आप जानते हैं इसे बादशाह पराठा क्यों कहा जाता है और ये किस चीज़ से बनता है, तो इसके लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। फिर भी मैं आप लोगों को हिंट दे देती हूँ। बादशाह पराठा बनता है सर्दियों के ख़ास वेजिटेबल से, जो सर्दियों में बहुत फ्रेश आती है, उसके अंदर पानी बहुत होता है और उस पानी को निकाले बिना जो हम पराठा तैयार करते हैं उसे कहते हैं बादशाह पराठा। चलो ज़्यादा मैं आप लोगों को कंफ्यूज नहीं करती हूँ, रेसिपी शुरू करते हैं। तो आज हम बना रहे हैं mooli ka paratha. Let's see.
हाय मेरे फूडी लवर फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे मूली के पराठे, वो भी एकदम नई ट्रिक के साथ। ना आपके पराठे फटेंगे और ना ही चिपकेंगे। तो सबसे पहले हम ये मूली लिए और मूली को छील लिए और अब छील के इसका जो छोटे से बड़े वाला कद्दूकस होता है उससे हम इसे ग्रेट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं इतने से ग्रेट करती हूँ। अगर आपको वीडियो यूज़फुल लग रही हो तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो एक तरफ हमने मूली को ग्रेट कर लिया है और दूसरी तरफ हम लेंगे एक बर्तन। आप परात भी ले सकते हो, मैं इस कढ़ाई में इसलिए लगा रही हूँ कि ढंग से मिक्स हो जाती हैं सारी चीज़ें मेरे से। तो अब इसमें सबसे पहले हम डालेंगे एक कटोरी आटा, उसमें डालेंगे हरी मिर्ची एक कटी हुई और साथ में डालेंगे आधा चम्मच चाट मसाला। चाट मसाला डालने से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और थोड़ा सा धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्ची और टेस्ट के हिसाब से डालेंगे इसमें अब हम नमक। फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने कहा कि आज हम बना रहे हैं mooli ka paratha, तो सच में ये mooli ka paratha है बिल्कुल एकदम नई ट्रिक के साथ। तो ये है मेरे पास अजवाइन। तो अजवाइन को थोड़ा सा हम क्रश करके इस तरह से डाल देंगे, क्योंकि ये हमारे डाइजेस्ट सिस्टम को ठीक रखेगी और गैस भी नहीं बनने देगी। थोड़ा सा साथ में डाल देंगे हरा धनिया और अब इन सब चीज़ों को डाल के अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, अभी है वो मेन इंग्रेडिएंट्स बाकी जो हमें इसमें मिक्स करने हैं, तो इसलिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, ध्यान से देखिएगा आज के पराठे बनाने का ये भी नया तरीका। तो ये है मेरे पास मूली जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया था, उसे भी हम इस आटे के साथ डाल देंगे। और अब ये आटा चिपके नहीं, उसके लिए भी हमें इसमें एक चीज़ और मिक्स करनी है। तो ये सारी चीज़ें मिक्स करने के बाद हम इसके बीच में बना लेंगे थोड़ी सी जगह।
कुछ इस तरह से। तो फ्रेंड्स, इस टाइम हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा ऑयल, जो हमारे मूली के पराठे को चकले बेलन पे बिल्कुल भी चिपकने नहीं देगा। विश्वास ना आए तो एक बार ये वाला आटा गूंद के और पराठे बना के देखना कि मूली के पराठे आपके इतने टेस्टी बनेंगे, इतने सॉफ्ट बनेंगे, बाहर से एकदम करकरारे और अंदर से सॉफ्ट बनेंगे और तवे पे चिपकेंगे भी नहीं और फटेंगे भी नहीं। तो इस तरह से अब हमारा आटा हो गया तैयार, बिल्कुल ब्रेड क्रम की तरह। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे, जैसा कि हम रोटियों के लिए बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, जितने मैं इसमें थोड़ा पानी डालकर इसका डो तैयार करती हूँ, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर नहीं किया है तो शेयर कर दीजिएगा, और जो न्यू पहली बार मेरे चैनल पे आ रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और साइड में बने हुए बेल के आइकॉन को भी दबा लीजिएगा, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से पहले मिलता रहे। तो फ्रेंड्स देखो, आपसे बात करते हुए हमारा आटा भी लग के तैयार हो गया है। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए ऊपर से थोड़ा सा ऑयल लगाकर ढककर रख देंगे 10 मिनट के लिए, जिससे कि आटा एकदम फूल जाए और तैयार हो जाए। तो ये मैंने इसे ढक कर रख दिया साइड में। तो आटे को रखे हुए 15 मिनट हो चुके थे। तो मैंने अब पराठे के लिए उसमें से निकाला एक लोई कुछ इस तरह से, और उस पर लगाया सूखा आटा, और अब इसे इस तरह से हम बेलेंगे। तो फ्रेंड्स, अब ये वाला भी आप पार्ट ध्यान से देखिएगा कि मैं पराठे को किस तरह से बेलूँगी, जिससे आपका पराठे बनेंगे फूले फूले और बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट। तो पहले हम बनाएंगे इस लोई की रोटी। तो फ्रेंड्स, ध्यान से देखिएगा कि मैं इसकी किस तरह से रोटी बना रही हूँ और किस तरह से इसे हम पराठे बनाएंगे। और फिर लगाएंगे इस पर थोड़ा सा और सूखा आटा, और अब इस पर हम लगाएंगे घी, क्योंकि आज ये पराठा गोल नहीं बन रहा है, ये बनेंगे स्क्वायर। मूली के पराठे क्या आप लोगों ने आज से पहले स्क्वायर वाले खाए हैं, चकोर पराठे खाए हैं? अगर खाए हैं तो मुझे ज़रूर बताना। तो ये इस तरह से हम लगा देंगे इस पर घी, और घी लगाने के बाद एक तरफ इस तरह से पलटेंगे, फिर इस तरह से, और फिर दूसरी तरफ से ऐसे और ऐसे। और अब इस पर थोड़ा सा आटा सूखा वाला फिर से लगाएंगे और इसे बेल देंगे। तो अब हमारा पराठा बेल के हो गया एकदम तैयार फ्रेंड्स। अब हम इसे सेकेंगे। तो, तो इसे सेकने के लिए मैंने इधर रखा हुआ है एक तवा। तो ये तवा हो चुका है अच्छे से गर्म। तो इसमें हम डाल देंगे जो पराठा हमने बेला है। तो देखो फ्रेंड्स, कितना अच्छा स्क्वायर पराठा हमारा मूली का बन के तैयार हुआ है। अब इसे सेकने के लिए हम इसे पहले पलटेंगे नहीं, इसके इसी वाले पार्ट पे लगाएंगे घी। आप चाहें तो ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो ये मैंने लगा दिया इस पर देसी घी। और घी लगाने का सबसे मेन पर्पस ये है कि अगर हम इस तरह से घी लगाते हैं तो पराठे बाहर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं और अंदर से सॉफ्ट बनते हैं। अब इसे हम पलट देंगे।
और इधर से भी हम फिर से लगाएंगे घी। तो इसी तरह घी लगाते हुए हम इसे फिर से पलट देंगे। और अब ये हमारे मूली के पराठे को अच्छी तरह से दबाते हुए पलटते हुए सेकेंगे। तो जितने तवे पे हमारा ये मूली का पराठा सिक रहा है, इतने हम एक पराठा और बेल लेते हैं। तो ये मैंने ली है एक लोई और अब इस पर अभी लगा दिया हमने सूखा आटा और इसे भी पहले की तरह हम बेलेंगे एक रोटी की तरह। तो ये हमने बनाई एक छोटी रोटी। और फ्रेंड्स अब इस पे लगाएंगे हम घी। तो ये मैंने लगा दिया इस पर घी। घी लगा के इसे अच्छे से फैला देंगे। और अब इसे आप अपनी पसंद की कोई भी शेप दे सकते हैं। ये हर शेप में फूला फूला और सॉफ्ट पराठा बनेगा, लेकिन मैं स्क्वायर बना रही हूँ तो पहले इस तरह से फोल्ड करेंगे, फिर इस तरह से। तो ये हमारे पास स्क्वायर लोई बनके तैयार।
और इसे भी अब हम थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर बेल देंगे। जैसे हमने पहले वाले पराठे को स्क्वायर बनाया था, ठीक उसी तरह से इसे भी सूखा आटा लगाएंगे और बेलेंगे। तो फ्रेंड्स ये पराठे बहुत टेस्टी लगते हैं और ना ही ये चकले पे चिपकते हैं और इसके हमें मूली के पानी को निकालने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। तो फ्रेंड्स ये पराठा भी हमारा बिल के हो गया है तैयार। और अब इसे भी हम तवे पे डालेंगे और सेकेंगे, जैसे कि पहले वाले को सेका था। सेम पहले ऊपर लगाएंगे घी और घी लगाकर इसे अब पलट देंगे और फिर दूसरी तरफ भी घी लगाएंगे। तो ये देखो हमने लगा दिया इस पर भी घी। और अब घी लगाने के बाद इसे पलटते हुए हम दोनों तरफ से सेकेंगे। तो फ्रेंड्स आपको दिख रहा होगा कि हमारा पराठा कितने अच्छे से फूल रहा है और बाहर से हल्का हल्का क्रिस्पी होना शुरू हो गया है। तो इसी तरह हम घी लगाते हुए पलटते हुए इसे सेकेंगे तो ये बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बनेगा। तो ये भी मूली का पराठा बनके हो गया है तैयार। इसे अब हम उतार लेते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने तो ये दो पराठे बना लिए हैं, आपको जितने पराठे बनाने हो उतने इसी तरीके से बना सकते हैं और इसका मज़ा ले सकते हैं अपनी पसंद की चटनी, दही, दाल के साथ। तो मैं आपको अभी इसे तोड़ के दिखाती हूँ और साथ में ये भी दिखाऊंगी कि आज मैं ये मूली के पराठे किसके साथ सर्व कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखो, ये पराठे अंदर से और बाहर से किस तरह के बने हैं, हर परत इसकी अलग-अलग बनी है। तो फ्रेंड्स आपको दिख रहा होगा ना कि अंदर से क्रिस्पी और अंदर से कितने सॉफ्ट हैं और हर एक जगह आपको मूली का फ्लेवर मिलेगा। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना,
शेयर करना और जो न्यू मेरे साथ जुड़ रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो फ्रेंड्स, मेरे तो मूली के पराठे बनके हो गए तैयार। फ्रेंड्स, जिन्हें मैं सर्व कर रही हूँ हरे धनिए की चटनी और गर्मा गर्म चाय के साथ, क्योंकि मुझे हमेशा पराठे चटनी, अचार और चाय के साथ ही पसंद है। लोग खाते हैं दही के साथ, पर मुझे हमेशा कोई भी पराठा हो, चाहे वो आलू का हो, गोभी का हो, किसी भी चीज़ का हो, उसका असली मज़ा मुझे चाय के साथ ही आता है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरे चाय के साथ मूली के पराठे का फ्लेवर कैसे लगा मुझे ज़रूर बताना, अगर कभी ट्राई किया हो तो। मैं चलती हूँ, फिर मिलूँगी अगली वीडियो में। Bye bye, see you, take care, enjoy Geeta Singh recipes. Thanks for watching.